नमस्कार, मनोज तिवारी टॉक शो में आपका स्वागत है और मैं हूं आकांक्षा मिश्रा। आज हमारे साथ हैं हंडिया विधानसभा से 2022 में आवेदन कर चुके पूर्व नगर निगम पार्षद अधिवक्ता डॉक्टर संजय यादव जी। आज हम संजय यादव जी से हंडिया के सियासी समीकरण पर चर्चा करेंगे। सर, आपका सबसे पहले हमारे टॉक शो में बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत थैंक यू.
सर, आपसे मेरा पहला सवाल ये है कि हंडिया विधानसभा में क्षेत्र में क्या ज़्यादा महत्वपूर्ण समस्या है, जबकि ये पहले से ही विकसित क्षेत्र माना जाता है?
ये हंडिया का दुर्भाग्य रहा है। हंडिया के जो प्रेजेंट में बीएसपी के विधायक हैं हाकिम लाल बिंद, विधायक बनने के बाद इन्होंने पाँच साल जो है क्षेत्र पे कभी ध्यान ही नहीं दिया है।
हम्म।
एक बगल में भी हमारे कुछ लोग बैठे थे, सहयोगी हमको बता रहे थे कि इमामगंज में सुनील पाल जी बताए कि इमामगंज में अभी भी जल भराव की स्थिति बिल्कुल बन, बना है। वहाँ पर ऐसा लगता है कि जैसे कोई नाव हो तो नाव से ही कोई पार पार हो सकता है, वैसे नहीं।
तो क्या आपके मुताबिक उन्होंने कोई भी काम अपने क्षेत्र में नहीं किया है?
नहीं नहीं, बिल्कुल काम ये पाँच साल ही दिखाई नहीं दिए।
हम्म।
एकदम बिल्कुल इस टाइप के और अपने आप को जो है पार्टी से चेंज करके कहीं और किसी दल में भी लगे हैं। अभी तो इनका हम दल भी कंफर्म नहीं है, लेकिन इन्होंने कोई काम नहीं है, कोई हंडिया का कोई विकास नहीं किया।
आपको क्या लगता है कि जो हंडिया जो बसपा से विधायक जो बागी हैं वो समाजवादी पार्टी में जा सकते हैं?
ये तो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी इस पर तय करेंगे अभी, लेकिन फ़िलहाल ऐसा कोई अभी हंडिया के विधानसभा के जो सम्मानित मतदाता हैं या बाकी जो भी लोग हैं, अभी ऐसा कोई जानकारी नहीं, कोई कंफर्म नहीं है।
हंडिया में समाजवादी पार्टी से पहले पूर्व प्रत्याशी निधि यादव और पूर्व विधायक प्रशांत सिंह भी मजबूत दावेदारी अपनी रखते हैं, तो इतने सारी मजबूत दावेदारी आपको कहाँ नज़र आती है?
इसमें भी राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ये फैसला करेंगे कि जो ज़मीन पर रह करके ज़मीन पर रह करके वर्क करता है, काम करता है, लोगों को दुख सुख में शेयर करता है, तो उसको टिकट देंगे।
हम्म। हम्म।
ये ये भी राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के ऊपर ये फैसला राष्ट्रीय अध्यक्ष जी माननीय अखिलेश यादव जी का निर्णय है, वो जिसको टिकट दे देंगे।
हम्म।
समाजवादी पार्टी के लोग हैं, समाजवादी पार्टी में जिस जिस भी कैंडिडेट को टिकट मिल मिल जाएगा उसको यहाँ के लोग, यहाँ की जनता मन बना चुका है कि हम लोग विधायक बनाएंगे।
सर, आपको क्या लगता है कि आप इस क्षेत्र में कहीं ना कहीं दक्षिणपंथी विचारधारा मजबूत होती जा रही है और समाजवादी विचारधारा कमज़ोर पड़ रही है?
नहीं, समाजवादी पार्टी इसलिए कमज़ोर नहीं है, स्टेट में बीजेपी भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है।
हम्म।
लोगों में इस तरह तरह की जो तरह तरह की प्रॉब्लम है, कोई अपने आप को एकदम बिल्कुल बच्चों को ना पढ़ा सकता है, ना एजुकेशन की व्यवस्था है, ना बिल्कुल ठीक है। इसलिए जो है एक तरफा यहाँ का चुनाव होगा, समाजवादी पार्टी की पूर्ण रूप से पूर्ण बहुमत में सरकार बनेगी।
सर, आपको ये ऐसा लगता है क्या कि यहाँ पर विचारधारा ज़्यादा मायने रखती है या फिर लोगों का अवसर मायने रखता है कि उन्हें जहाँ अवसर मिलेगा वो वहाँ चले जाएंगे, या वो अपनी विचारधारा पर टिके रहते हैं?
नहीं नहीं, अपने विचारधारा पर टिके रहते हैं, ऐसा नहीं है।
आपको 2022 की विधानसभा का क्या सीन नज़र आ रहा है कि क्या कौन सी पार्टी ज़्यादा उभरेगी?
समाजवादी पार्टी 2022 में पूर्ण बहुमत से सरकार बनाएगी। राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को सभी जाति कास्ट के लोग उनको जो है सब बिल्कुल सम्मान करते हैं और विशेष रूप से ब्राह्मण मतदाता बहुत काफ़ी संख्या में आकर के जो है जुड़े हैं, इसलिए 2022 में पूर्ण बहुमत की सरकार बनाएगी समाजवादी पार्टी।
आपको आपने चर्चा की कि ब्राह्मण मतदाता ज़्यादा जुड़े हैं, तो क्या आपको किस ब्राह्मण ब्राह्मण मतदाताओं के किस रवैये से आपको लग रहा है कि वो ज़्यादातर उनका झुकाव है समाजवादी पार्टी की ओर से, या भाजपा जो है अपने किस कार्य में असफल रही है?
समाजवादी पार्टी में जो, जो जिस तरह से सुरक्षा, सम्मान और पूरे इनके स्वाभिमान की लड़ाई समाजवादी पार्टी ने लड़ा, बाकी और कोई दल ब्राह्मणों के लिए कोई लड़ाई नहीं लड़ा है। इसलिए इस इस बात पे दावे के साथ कह रहे हैं कि इनका लगाव काफ़ी समाजवादी पार्टी के प्रति है।
आपको ऐसा नहीं लगता कि समाजवादी पार्टी का जो महागठबंधन था 2019 लोकसभा चुनाव में वो कमज़ोर, कहीं ना कहीं कमज़ोर पड़ गया, तो ऐसा नहीं लगता कि अकेले लड़ना ये आप समाजवादी पार्टी की गलती होगी?
नहीं नहीं, इस पर भी हम कोई कमेंट हम नहीं करेंगे। राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का फैसला है। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय माननीय अखिलेश यादव जी का जो अपना, जो उनका अपना निर्णय होगा उसको उनके पार्टी के कार्यकर्ता और बाकी सभी लोग जो हैं उनके सम, उन, उन, उनकी बातों को मान करके उनके विचारधारा से जुड़े हैं, वही पार्टी के लोग उसको वही निर्णय लेंगे, वही वही उनको जो है 2022 में उनको पुनः मुख्यमंत्री बनाने के लिए जो है जनता बिल्कुल जो है एकदम बिल्कुल किया है, संकल्प है।
हाँ, अगर जन सर आपसे मेरा एक अहम सवाल है कि जनता ने संकल्प तो किया, आपके मुताबिक संकल्प किया है कि वो समाजवादी पार्टी को अपना वोट देगी, तो आपके मुताबिक समाजवादी पार्टी के क्या ऐसे अहम मुद्दे हैं जिनके जिनके बल पर आप कह सकते हैं कि जनता समाजवादी पार्टी के प्रति उसका रुझान ज़्यादा है?
जो हमारे एजेंडा में जो समाजवादी पार्टी के एजेंडा में जो मुख्य मुख्य रूप से जो भी एजेंडा था उसमें ये
सर उनमें से कुछ अहम एजेंडों को आप बताना चाहेंगे दर्शकों को हमारे?
नहीं नहीं, वो वो बिल्कुल सही है। उसमें से कुछ एजेंडा हम इसको बताते हैं, जैसे इनका यहाँ पे डिप्टी सीएम हम लोगों ने अक्सर करके देखा है, इलाहाबाद नगर निगम का मैं भी नामित पार्षद रहा, अधिवक्ता सभा का प्रदेश सचिव भी हैं। इस बात को हम लोग देखते हैं कि जो भी सड़कें पहले से बना है और दो जो राष्ट्रीय समाजवादी पार्टी की सड़कें हैं उसी पर जा कर के अपना पत्थर लगा कर के उसको उद्घाटन करते हैं, ठीक है।
हम्म।
और उसके बाद पेयजल, बाकी कभी भी कानून व्यवस्था इनका बिल्कुल आए दिन हत्या, लूट खसोट एकदम बिल्कुल जो है सरकार के लोग, सरकार के मंत्री एकदम लूट खसोट में एकदम बिल्कुल मचे हैं।
हम्म।
तो इस इस टाइप की जो है सरकार है।
अच्छा, तो आपके मुताबिक ये सरकार एकदम असफल रही है अपने मुद्दों पर।
जी जी।
वक्त है ब्रेक का और ब्रेक के बाद हम फिर हाजिर होंगे, तब तक देखते रहिए हमारा ये खास प्रोग्राम।
आपका फिर से स्वागत है हमारे इस खास कार्यक्रम मनोज तिवारी टॉक शो में। सर, आपसे मेरा एक अहम सवाल ये है कि हंडिया में आप किसकी दावेदारी ज़्यादा मानते हैं, बीजेपी की या फिर बसपा की?
हंड नहीं, समाजवादी पार्टी की दावेदारी।
समाजवादी पार्टी की।
जी।
किस आधार पर मानते हैं?
दो हज़ार दो हज़ार बारह में जो सरकार थे तो सरकार की मंशा को देखते हुए यहाँ की पब्लिक, यहाँ की जनता जो है समाजवादी पार्टी को ही लाइक कर रही है। और आने वाले टाइम में ऐसा हम लोगों को पूरा हंड्रेड परसेंट विश्वास है कि सरकार रिपीट होगी और उसके बाद यहाँ के विधायक समाजवादी पार्टी के विधायक हो।
सर, प्रदेश सरकार कहती है कि गुंडे जो हैं वो जेल में हैं या कुछ ऊपर चले गए हैं, तो आपका इस विचार पर क्या मानना है?
आदित्य योगी जी, माननीय मुख्यमंत्री जी योगी जी, ये सुबह दोपहर शाम इनका तीन स्टेटमेंट होता है, ये कब किस समय क्या बोल देंगे इन्हें नहीं मालूम है। इनके जितने भी गुंडे बदमाश और इस टाइप के लोग हैं, अभी आज भी कहीं न जेल में है न स्टेट छोड़ करके बाहर हैं, सब उत्तर प्रदेश में हैं।
आगामी चुनाव में आप किस गठबंधन की संभावना देखते हैं?
गठबंधन, ये समाजवादी पार्टी गठबंधन,
समाजवादी पार्टी अकेले या उसके साथ किसी और गठबंधन, किसी अन्य पार्टी का?
ये भी राष्ट्रीय अध्यक्ष इसका इसका ये फैसला करेंगे कि इस पर हमें किस दल से हमको बेनिफिट है, किस दल के साथ हमको गठबंधन करना चाहिए।
सर, आप अंत में अपनी हंडिया की जनता या और जनता को क्या संदेश देना चाहते हैं, क्या अहम बातें आप जो बताना चाहते हो अपनी जनता के लिए, वो आप क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, हंडिया की जनता के लिए तो सबसे पहले एक बहुत बड़े पैमाने पर यहाँ पे इलाहाबाद प्रयागराज में एम्स की व्यवस्था हो, एम्स हो, एम्स पे भारतीय जनता पार्टी के लीडर मंत्री और ये कैबिनेट मंत्री सिद्धार्थ नाथ ने प्रेस में बोला था कि यहाँ पे एम्स की व्यवस्था एम, एम्स होना चाहिए इलाहाबाद में, प्रयागराज में एम्स होना चाहिए। तो प्रयागराज में हंडिया में डेढ़ सौ एकड़ की जानकारी हमें कि आज भी ऊपर में लैंड है, ज़मीन है, उस पर सरकार जरा सा मतलब इनके कैबिनेट मंत्री, इनके सरकार के लोगों ने बोला यहाँ सबसे पहला सबसे अहम मुद्दा हमारा है कि सबसे इलाहाबाद प्रयागराज के लिए एम्स एम्स हॉस्पिटल हो, इससे बेहतर कुछ और नहीं हो सकता है, सबसे बेहतर हो सकता है।
जी, ये तो हो गई स्वास्थ्य की बात, शिक्षा के लिए आप क्या करना चाहेंगे अपने क्षेत्र में?
स्वास्थ्य शिक्षा के शिक्षा के लिए भी एकदम बिल्कुल यहाँ पे इलाहाबाद विश्वविद्यालय, जैसे इलाहाबाद इलाहाबाद विश्वविद्यालय है और और भी यूनिवर्सिटी हैं। हमारी पहली प्राथमिकता होगा समाजवादी पार्टी में हमको यहाँ की जनता, यहाँ के मतदाताओं में हमको जो है मौका मिला तो स्टेट यूनिवर्सिटी की व्यवस्था हम हंडिया में विश्वविद्यालय की जैसा व्यवस्था हम हंडिया को कर, हम हंडिया में करेंगे। वो लैंड भी आज भी ज़मीन है, सरकारी ज़मीन पड़ा है, तो उस पर हमारा पहला प्राथमिकता होगा कि विश्वविद्यालय स्तर पर चूँकि इलाहाबाद हंडिया का के, के से, से सटा हुआ भदोही का बॉर्डर है, तो यहाँ एक हंडिया में एक विश्वविद्यालय होना चाहिए।
और इसके अलावा आप क्या प्रदेश सरकार ने ऐसा क्या नहीं किया जो आप महिलाओं की सुरक्षा या लड़कियों की सुरक्षा के लिए कुछ नया करना चाहते हो? ऐसी कोई योजना है आपके दिमाग में या आपके पार्टी की ओर से?
नहीं, हमारी पार्टी में जब हमारी सरकार थी तो कन्या विद्या धन से लेकर के जो भी लड़कियों का सम्मान, रिस्पेक्ट, बाकी और भी जो भी था, महिलाओं का हंड्रेड परसेंट सुरक्षा, इस टाइप की छिनैती, डकैती, रहजनी नहीं होता था जो आए दिन इस सरकार में हो रहा है।
सर, आपका हमारे इस टॉक शो में भाग लेने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज इस महत्वपूर्ण प्रोग्राम में हमारे साथ थे संजय यादव जी, जिन्होंने हमें हंडिया से जुड़ी और अपने पार्टी से जुड़ी अहम बातें बताईं। इसके साथ ही हम ऐसे ही बड़े दिग्गज नेताओं के साथ फिर आते रहेंगे और तब तक के लिए आप हमारा टॉक शो देखते रहिए। नमस्कार।